नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। चलिए दोस्तों, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्लास से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं नई शिक्षा नीति के आधार पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। ये वीडियो उन स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है जो बीए के छात्र जिनका सब्जेक्ट हिंदी है, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि नई शिक्षा नीति के हिसाब से, ठीक है, इस बार जो एग्जाम में जो आप लोगों का क्वेश्चन यानी कि जो एग्जाम का पैटर्न होगा, यानी क्वेश्चन पेपर जो आएगा, उसमें सभी जितने भी क्वेश्चन होंगे वो सब्जेक्टिव होंगे, यानी रिटर्न आप लोगों का एग्जाम होने वाला है। आपके एग्जाम का पैटर्न देखिए अलग-अलग यूनिवर्सिटियों में अलग-अलग हो सकता है, ये मैं आपको बता दूं। और कुछ क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम के पैटर्न यानी एग्जाम आपका क्वेश्चन पेपर कैसा होगा मैं आपको बता दूँ। अलग-अलग यूनिवर्सिटी के अलग-अलग रूल्स हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं जहां तक कैसा होगा। कुछ क्वेश्चन बहुविकल्पीय होंगे 10 से 5, कुछ क्वेश्चन लघुत्तरीय होंगे, कुछ क्वेश्चन लघुत्तरीय होंगे, लघुत्तरीय में कुछ व्याख्या करने के लिए होंगे और कुछ उसके आंसर लिखने के लिए होंगे। कोई क्वेश्चन होगा उसका आंसर लिखने को होगा और कुछ क्वेश्चन होंगे जिसमें आप लोगों को ये संदर्भ सहित व्याख्या लिखनी होगी। और जो लास्ट यानी कि और पैटर्न होगा वो होगा विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन, यानी कि दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन। ये पूरा का पूरा एग्जाम का पैटर्न होने वाला है इस बार, ठीक है। तो अलग-अलग यूनिवर्सिटी में कुछ चेंजेस हो सकते हैं, ये डिपेंड करता है यूनिवर्सिटियों में, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं आपको बता दूं ये सारे क्वेश्चन मैंने फिल्टर करके यानी कि छांट छांट के रखे हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकते हैं। अगर आप वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी। वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहिएगा दोस्तों। चलिए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन और आंसर आप लोगों को समझाने का प्रयास करेंगे, अगर आप लोग ध्यान से समझेंगे तो, ठीक है। हमने आज की इस वीडियो में जो बात करने वाले हैं वो बीए हिंदी मॉडल क्वेश्चन के बारे में बात करने वाले हैं और आंसर के बारे में। ये first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि सब्जेक्टिव पैटर्न का आप लोगों का क्वेश्चन पेपर आने वाला है, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, यानी कि कुछ क्वेश्चन मैंने यानी कि 24 से पहले क्वेश्चन मैंने आप लोगों को जो टॉप लेवल के थे वो मैंने पिछली वीडियो में आप लोगों को बता रखे हैं। अब 23 के आगे 24 क्वेश्चन आ जाता है, तो इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो मैंने रखे हैं। पहला क्वेश्चन है कि कहानी की किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने पिछले जो क्वेश्चन वीडियो बनाई थी उसमें बताया था कि कहानी किसे कहते हैं, कहानी का क्या मतलब होता है। तो आज की इस वीडियो हम बात जो क्वेश्चन है पहला आज की इस वीडियो का वो है कि कहानी की किन्हीं दो विशेषताएं। विशेषताओं का मतलब ये हुआ कि कहानी में क्या विशेष है, क्या मुख्य है, ठीक है। तो आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोग को समझ में आ जाएगा उत्तर। लिखा कि कहानी की दो प्रमुख विशेषताएं निम्नांकित या निम्नलिखित है, या नीचे दी गई हैं, ये ऐसे लिखना है। पहला आप लोगों को निकला नंबर एक डाल के लिखना है एक नंबर पे कि कहानी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण, ठीक है, कहानी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व एवं गुण कथ्य में निरंतर जिज्ञासा एवं कौतूहल पैदा करता पैदा करते रहना है, जिससे अंत तक पाठक की उत्सुकता बनी रहे। पहला जो है कहानी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व एवं गुण कथ्य में निरंतर जिज्ञासा एवं कौतूहल पैदा करते रहना है, जिससे अंत तक पाठक की, ठीक है, पाठक की उत्सुकता बनी रहे। कुल मिला के इसमें ये बताया जा रहा है कि महत्वपूर्ण जो तत्व है, जो भी गुण है, जो भी बताया गया, किसी की कहानी में किसी का जो भी कैरेक्टर दिया गया है, ठीक है, ठीक है, वो उसका जो निरंतर जिज्ञासा, जो अंदर की जिज्ञासा है, वो कुछ और एक्स्ट्रा देखने की या एक्स्ट्रा सुनने की, ठीक है, वो बनी रहे या यानी पैदा रहे, जिससे अंत तक यानी लास्ट तक, यानी कि अंत तक, ठीक है, उसमें पाठक में जो पढ़ रहा है या फिर पाठक जो रचना कर रहा है उसमें उत्सुकता यानी कि आगे कुछ जानने की जिज्ञासा होती रहे। तो ये रहा पहला विशेषता, ठीक है। दूसरी विशेषता जो है मैं आपको बता दूं, लिखा है कि कहानी का मुख्य उद्देश्य हार्दिक प्रसन्नता और मानसिक वृत्तियों की संतुष्ट, ठीक है, संतुष्ट होता है, उसका लक्ष्य केवल मनोरंजन नहीं होता है। ये बहुत ही मुख्य विशेषता यह है, यानी कि दो नंबर लिखा है, कहानी का मुख्य उद्देश्य हार्दिक प्रसन्नता और मानसिक वृत्तियों को संतुष्ट होता है। यानी कि कहानी आप लोग सुनते हैं तो बहुत सारे ऐसी कहानियाँ मिलती हैं जिसमें आप लोग बहुत खुश हो जाते हैं। बहुत ऐसी कहानियाँ होती हैं जिससे आप लोग के मानसिक तौर पे आप लोग को काफ़ी उसमें स्ट्रेस हो जाता है या काफ़ी आप लोगों को हाइपर हो जाते हैं आप लोग कहानी सुनते होते, या फिर बहुत सारी ऐसी कहानियाँ होती हैं जिसमें आप लोगों को दुख हो जाता है, ठीक है। तो उस तरह की यानी कि बहुत सारी कहानी जिस तरह की होती है उसमें अलग-अलग तरीके होते हैं, कुछ में प्रसन्नता आएगी, कुछ में मानसिक प्रसन्नता आएगी, किसी में दुख होगा, किसी में आप लोगों को गुस्सा आएगा। तो तमाम प्रकार की कहानियाँ होती हैं जिससे मानसिक वृत्तियों को संतुष्टि मिलती है, ठीक है। उसका लक्ष्य केवल मनोरंजन नहीं होता है, यानी कि इसका कहने का मतलब ये है कि कहानी का जो मेन लक्ष्य है वो केवल मनोरंजन नहीं होता, ये किसी न किसी के जीवन पे व्यतीत हुई कहानी पर आधारित होती है। कोई भी कहानी होती है कहीं ना कहीं किसी पे वो चीज़ गुजरी होती है नाइन्टी परसेंट, तभी वो कहानी लिखी जाती है, ठीक है। तो ये इसका मतलब मनोरंजन मत लीजिएगा, ठीक है। तो ये रही इसकी दो मुख्य विशेषताएं। मेरे हिसाब से मैंने प्रयास किया जो भी इसमें, इसमें तो एक फॉर्मल यानी कि एक प्रोफेशनल लैंग्वेज में इसका विशेषताएं लिख दी गई, मैंने अपनी भाषा में प्रयास भी किया समझाने का, आई होप आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी कि 25 नंबर लिखा है कि कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए। कहानी का मेन उद्देश्य क्या है, इस पर प्रकाश डालना है। देखिएगा ध्यान से, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। लिखा है कि कहानी का मूल उद्देश्य जीवन की विसंगतियों, ठीक है, आधु-, आधुनिक कहानी का मूल उद्देश्य जीवन की विसंगतियों का मनोवैज्ञानिक धरातल पर गहन विवेचना, ठीक है, विवेचन, कुंठा, निराशा, हीनता तथा उद्देश्यहीनता को नया प्रकाश देना है। यानी कि कहानी का जो मेन उद्देश्य है, ठीक है, कहानी का मेन उद्देश्य है कि किसी भी मानोवैज्ञानिक धरातल पर गहन विवेचन, कुंठा, निराश, हीनता तथा उद्देश्य को नया प्रकाश देना होता है, ठीक है। ये रही मुख्य उद्देश्य कहानी के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है, लिखा है कि कहानी कला के, ठीक है, कहानी कला के प्रमुख तत्वों का उल्लेख कीजिए। तो कहानी कला के जो प्रमुख तत्व हैं, मुख्य तत्व हैं, उनके नाम लिखना है कौन-कौन से हैं। ये सारे क्वेश्चन जो है वो अल-, अति लघुत्तरीय बेस के हैं, ध्यान में रखिएगा, अति लघुत्तरीय बेस के हैं। तो अति लघुत्तरीय से इस वीडियो से आपके कुछ ना कुछ क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलेंगे, ध्यान रखिएगा, कहानी से संबंधित, ठीक है।
लिखा है कि कहानी कला के मुख्य छह तत्व होते हैं जो कि निम्नलिखित हैं। पहला कथा वस्तु, ठीक है। दूसरा है चरित्र चित्रण, यानी कि चरित्र कैसा, यानी कि उसमें कैसा बताया जाएगा, किस, किसका कौन करेक्टर होगा और उसके कैसा भेदभाव होगा, ठीक है, उसको कैसा दिखना है। नेक्स्ट है कथो, ठीक है, कथो, कथोपकथन, ठीक है। और नेक्स्ट है देश कला वातावरण। नेक्स्ट है भाषा शैली, भाषा कैसी होनी चाहिए, उद्देश्य और मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए कहानी का। तो ये मुख्य तत्व हैं जो कि कहानी कला के हैं। तो याद रखिएगा आपके एग्जाम में ये आ सकता है, आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, आके आ जाए, जैसे कि कहानी कला के मुख्य तत्व लिखिए या फिर प्रमुख तत्व लिखिए, तो आप लोगों को आंसर में यही सारे लिख देना है, याद करके रखिएगा, ठीक है। ये मुख्य तत्व हैं इसके। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर, लिखा है कि कहानी की लेखन प्रणाली, ठीक है, लेखन प्रणाली पर प्रकाश डालिए। कहानी की जो लेखावट है उस प्रणाली पर प्रकाश डालना है, यानी कि उस प्रणाली के बारे में आप लोगों को लिखना है थोड़ा। तो आंसर में है कि कहानी की लेखन प्रणाली निम्नलिखित है। पहला है वर्णनात्मक प्रणाली, ध्यान रखिएगा, पहला है वर्णनात्मक प्रणाली, दूसरा है संवाद तथा वार्तालाप प्रणाली, ठीक है, संवाद तथा वार्तालाप प्रणाली। नेक्स्ट है आत्म, ठीक है, आत्मविवेक, आत्मविवेक्त एवं कथा, ठीक है, आत्मकथन की प्रणाली, आत्मविव्यक्ति की, ठीक है, आत्मविव्यक्त एवं आत्मकथन की प्रणाली। और नेक्स्ट है ठीक है, पात्रात्मक अथवा वितरणात्मक प्रणाली। तो ये मुख्य प्रणाली है जो कि कहानी लेखन की, याद रखिएगा, ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन हम पढ़ते हैं, लिखा है कि प्रेमचंद्र, यानी कि अट्ठाईस नंबर कौन क्वेश्चन लिखा है कि प्रेमचंद्र के कुल कितने कहानी संग्रह प्रकाशित हुए। तो जो प्रेमचंद्र जी लेखक या फिर आप लोग कह सकते हैं जो रचनाकार हैं, उनकी जो कहानी संग्रह हैं, ठीक है, कुल कितनी संग्रह प्रकाशित हुई हैं। तो आंसर में आप लोगों को पूरी तरह भी समझ में आ जाएगा कि इसमें क्या-क्या है पूरा। तो इसमें लिखा है कि प्रेमचंद की कहानियाँ 1907 ईस्वी में पाठकों को सम्मुख आने लगी, यानी कि 1907 ईस्वी से पढ़ने वालों के सामने आने लगी और सन 1936 ईस्वी तक अनवरत लिखते रहे। 1936 तक इन्होंने कहानी लिखने ये लिखते रहे। लगभग तीन दशकों के अपने रचना काल में उन्होंने 300 से अधिक कहानियाँ लिखी जो उनके विभिन्न कहानी संग्रहों में संकलित हैं। प्रेमचंद्र में कुल नौ कहानी संग्रह प्रकाशित हैं। पहला है सप्त सरोज, नवनिधि, प्रेम पूर्णिमा, प्रेम पच्चीसी, प्रेम प्रतिमा, प्रेम द्वादशी, ठीक है, द्वादशी। नेक्स्ट है समर यात्रा और नेक्स्ट है मानसरोवर और कफन। तो ये रही इनकी जो आ, कहानी संग्रह जो कि नौ इनके कुल जो हैं नौ कहानी संग्रह हैं जो कि प्रकाशित हुई हैं, ठीक है। और इन्होंने जो आ, जो रचना काल किया है, यानी कि जो कहानियों की रचना की है, उनकी जो संख्या है 300 से अधिक कहानियाँ लिखी हैं। याद रखिएगा कि आप लोग के एग्जाम में आ सकता है कि प्रेमचंद्र के जीवन काल में कुल कितनी, यानी कि उनके उन्होंने अपने जीवन काल में कितनी कहानियाँ लिखी हैं। तो आप लोगों के आंसर में लिख देना है कि 300 से अधिक कहानियाँ प्रेमचंद्र जी ने अपने जीवन काल में लिखी हैं।
और जिसमें से नौ कहानी संग्रह प्रकाशित हुए हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। तो कहानी संग्रह के नाम भी आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है, ये मुख्य इनके कहानी संग्रह हैं। तो आप लोग एक बार सोचिए ज़रा, तीन सौ, देखिए इन्होंने उन्नीस सौ सात से, ठीक है, और उन्नीस सौ छत्तीस के बीच में तीन सौ से अधिक कहानी, आप लोग ज़रा सोचिए ज़रा एक बार लाइटली लीजिए इस क्वेश्चन को कि इन्होंने अपने जीवन काल में देखिए इन्होंने कितना अपने सेटिस्फेक्शन इन्होंने आप लोगों यानी कि एकदम पूरा क्लियर क्लियर कर दिया, कितना अपने इन्होंने किसी तरह या किसी परेशानी को झेलते हुए कैसे भी करके इन्होंने काफ़ी अपना नाम रोशन भी किया और आगे बढ़ते रहे। तीन सौ से अधिक कहानियाँ मतलब बहुत हो सकती हैं। आप लोग सोचिए एक दो चार दस बीस चालीस पचास, वो भी अपने हाथ से लिखना और उनका चित्र चित्रण करना और उनको यानी कि नेशनल लेवल पर प्रेजेंट करना, जो कि आज, आज के दिनों में उन्हीं के, ठीक है, उनके जो कहानियाँ हैं वो हिंदी में या फिर अलग-अलग, ठीक है, अलग-अलग पुस्तकों में दी जाती है कि प्रेमचंद की कहानियाँ या उनका नाम नेशनल लेवल पर रौनक हो रहा। तो आप लोग सोचिए कितना उन्होंने स्ट्रगल और कितनी मेहनत की होगी, जो कि उनकी जो आज पुस्तकें हैं या फिर उनकी जो कहानियाँ हैं हम लोग उनको जानते हैं, ठीक है, उनकी कहानियाँ को समझते हैं, ठीक है, उन्हीं की कहानियाँ। तो आप लोग समझिए कितना उन्होंने हार्ड वर्क किया होगा। तो कुल मिला के ये तो थोड़ी उनकी प्लस पॉइंट मैंने बोल दिया, फिलहाल आप लोग समझ गए होंगे। कुल मिला के आप लोग इतने समझदार हैं क्योंकि आप लोग बी में पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि प्रेमचंद और प्रसाद की कहानियों में मुख्य अंतर क्या है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि प्रेमचंद्र और प्रसाद जी यानी कि राम प्रसाद जी के बारे में हो रही, प्रेमचंद्र और प्रसाद यानी कि जयशंकर प्रसाद की कहानियों में अंतर क्या है स्पष्ट कीजिए, ध्यान से समझिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिखा है कि प्रेमचंद्र और प्रसाद दोनों समकालीन थे, यानी कि दोनों लगभग सिमिलैरिटी काफ़ी थी, एक जैसे थे, ठीक है, किंतु दोनों के द्वारा लिखी गई कहानियां एक दूसरे से बिल्कुल भिन्न हैं। जो प्रसाद जी की कहानियां हैं और जो प्रेमचंद्र जी की जो कहानियां इन्होंने लिखी हैं वो बिल्कुल मैच नहीं करती एक दूसरे से, ठीक है, वो बिल्कुल अलग-अलग हैं। और लिखा है कि प्रेमचंद ने यथार्थवादी दृष्टिकोण के आधार पर जीवन के व्यवहारिक पक्ष को लेकर कहानियों की रचना की है। याद रखिएगा, जीवन के व्यवहारिक पक्ष को लेकर, जीवन के व्यवहारिक, ठीक है, जीवन में जो व्यवहार है, ठीक है, उसके पक्ष को लेकर कहानियों की रचना की है। जबकि प्रसाद जी ने यानी कि राम प्रसाद जी ने आदर्शवादी दृष्टिकोण के आधार पर भाव सत्य को लेकर आगे बढ़े हैं। यानी कि जो प्रसाद जी थे यानी कि राम प्रसाद जी थे वो आदर्शवादी टाइप के कवि थे या फिर लेखक थे, रचनाकार थे। उन्होंने आदर्शवादी दृष्टिकोण से यानी कि उस दिशा में, ठीक है, आदर्श, ठीक है, आदर्शवादी दृष्टिकोण, आदर्शवादी की नज़र से इन्होंने भाव सत्य पर यानी कि किसी के भाव क्या कहता है, भाव के सत्य के आधार पे ये बढ़े और इन्होंने इस प्रकार की कहानियाँ इस भाव के आधार पे लिखी, यानी कि आदर्शवादी भाव के इस दिशा में ये बढ़े हैं आगे, ठीक है। और जो प्रेमचंद्र जी थे, ठीक है, जो प्रेमचंद्र जी थे वो जीवन के व्यवहारिक पक्ष को लेकर आगे बढ़े। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इनके जो अंतर हैं आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है।
दो अंतर है, नोट डाउन कर लीजिएगा। और ये Telegram चैनल पे आप लोगों को पूरा का पूरा पीडीएफ मैं कोशिश करूंगा डालने का, आप लोग के अधिक कमेंट आते हैं तब, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि प्रेमचंद की कहानियों की मुख्य विषय वस्तु क्या है? तो मुंशी प्रेमचंद जी की, ठीक है, जो मुख्य विषय वस्तु है वो आप लोगों को निम्नलिखित यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। लिखा है आंसर में कि विषय की दृष्टि से प्रेमचंद की कहानियाँ तत्कालीन सामाजिक राजनीतिक जीवन में समृद्ध हैं। अधिकतर कहानियों में ग्राम्य जीवन के सुंदर चित्र देखने को मिलते हैं। एक स्थान पर उन्होंने स्वयं लिखा है कि जिस देश के 80% मनुष्य गांवों में बसते हों, उनके साहित्य में ग्राम्य जीवन की प्रधान रूप से चरित्र होना स्वाभाविक है। उन्हीं का सुख राष्ट्र का सुख, उनका दुख राष्ट्र का दुख और समस्याएं राष्ट्र की समस्याएं। बहुत ही इन्होंने अच्छा ये वर्ड लिखा है या अच्छा सेंटेंस बना के लिखा है, जो कि आप लोगों को याद जरूर करना चाहिए, जो कि आपके लिए काफ़ी भी आप लोग कोई भी एग्जाम देंगे या कभी भी कोई भी प्रश्न पूछा जाएगा प्रेमचंद जी से, तो आप लोगों को ये ज़रूर लिख देना है अगर इस तरह का क्वेश्चन आप लोगों को मिलता है, ठीक है, कि प्रेमचंद की कहानियों के मुख्य विषय क्या थे, ठीक है, मुख्य विषय वस्तु क्या है, ठीक है, इन्होंने जितनी भी कहानियाँ लिखी हैं वो किस आधार पर लिखी, उनकी विषय क्या थी, वस्तु क्या है, ठीक है, विषय वस्तु क्या है, उस पर इन्होंने बहुत ही अच्छा ये सेंटेंस लिखा है, जो कि मुझे भी शायद ये पहले से मुझे कुछ ध्यान नहीं था, लेकिन अब मुझे दोबारा से पढ़ रहा हूँ तो मुझे भी ध्यान हो गया है कि जो मुंशी प्रेमचंद्र जी की जो हैं, ठीक है, विषय की दृष्टि से प्रेमचंद की कहानियाँ तत्कालीन सामाजिक राजनीतिक जीवन से समृद्ध हैं, यानी कि समाज से भी समृद्ध हैं और जो पॉलिटिकल यानी राजनीति जो देश में चल रही है आप सभी को मालूम है उससे भी संबंधित हैं, यानी कि दोनों से संबंधित इनकी कहानियाँ आपको देखने को मिलेंगी। और अधिकतर कहानी जो है इनकी, और यानी कि समाज से भी संबंधित है, राजनीति से संबंधित है, और जो अधिकतर कहानियाँ हैं वो ग्राम्य जीवन से, यानी कि गांव के जीवन के हिसाब से कि जहाँ गांव में लोग जीवन कैसे व्यतीत करते हैं, कैसे रहते हैं, किस प्रकार का उनका चरित्र चित्रण है, उसके बारे में इन्होंने अधिक लिखी है। तो ग्राम्य जीवन के लिए इन्होंने सुंदर सुंदर चित्र भी मिलते देखने को मिलते हैं, जो कि इन्होंने उसके लिए जिस हिसाब से कहानियाँ लिखी उसी टाइप की चित्र चित्रण का भी वर्णन किया है। और उन्होंने ये भी कहा है, एक स्थान पे ये भी कहा है कि जिस देश के अस्सी फीसदी यानी कि सौ परसेंट में से अस्सी जो लोग हैं वो गांव में बसते हैं, ठीक है, ठीक है, उनके साहित्य जीवन में, ग्राम्य जीवन में प्रधान रूप से चित ठीक है, चित्रित होना स्वाभाविक है, प्रधान रूप से चित्रित होना स्वाभाविक है। उन्हीं का सुख राष्ट्र का सुख, उन्हीं का दुख राष्ट्र का दुख, ठीक है, राष्ट्र का दुख और दुख और समस्याएं राष्ट्र की समस्याएं, यानी कि दुख और समस्याएं राष्ट्र की भी समस्याएं हैं। तो कुल मिला के बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, मुझे भी बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया है, आप लोगों को भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुंशी प्रेमचंद्र को कौन सी कहानी आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, यानी कि जो बीए के first year के जो छात्र हैं, यानी कि जो भी ba 1st year के हैं जिनका सेमेस्टर एग्जाम है इस बार, आप लोगों को मालूम है सेमेस्टर एग्जाम है, ठीक है, तो बीए के जो भी first year के छात्र हैं उनमें जो बुक है, यानी कि हिंदी जो सब्जेक्ट है उसमें जो बुक है उसमें कौन सी प्रेमचंद्र जी की जो कहानी है वो संकलित की गई है।
तो उसमें जो संकलित की गई है मुंशी प्रेमचंद की जो प्रमुख कहानी बूढ़ी काकी हमारे पाठ्यक्रम में संकलित की गई है। बी सेकेंड ईयर या से थर्ड ईयर तीनों में से एक में हो सकता है, क्योंकि ये मैंने मिक्स क्वेश्चन टाइप के बनाए हैं जो कि तीनों लेवल के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो ये first year, second year, third year तीनों ईयर के जो पुस्तक है उनमें से एक कहानी हो सकती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसाद ने कुल कितनी कहानियाँ लिखी हैं, यानी कि राम प्रसाद जी ने कुल कितनी कहानियाँ लिखी हैं। तो प्रसाद जी ने कुल जो कहानियाँ लिखी उनकी जो संख्या है वो उनहत्तर है, यानी कि एम कम अस्सी है। जहाँ तक मुझे जानकारी हो, जहाँ तक इसमें लिखा है वहाँ तक मैं मान रहा हूँ, आगे का मुझे नहीं नॉलेज है, आप लोग इंटरनेट पर फिलहाल सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। लेकिन इनकी कुल मिला के जहाँ तक मुझे जानकारी है उनहत्तर ही कहानियाँ हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि प्रसाद की कौन सी कहानी आपके पाठ्यक्रम में संकलित है। तो आपके जो पाठ्यक्रम में संकलित यानी जो भी आप जिस भी क्लास के छात्र उसमें प्रसाद जी की जो कहानी है वो जो है वो आकाशदीप कहानी पाठ्यक्रम में संकलित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि बूढ़ी काकी कहानी के प्रमुख पात्रों का नाम लिखिए। जो बूढ़ी कहानी, जो बूढ़ी काकी की जो कहानी, इसमें जो कौन कौन से पात्र हैं उनके नाम लिखना है। पहली बूढ़ी काकी, पंडित बुद्धिराम, रूपा एवं उसकी पुत्री लाडली है। तो ये मुख्य पात्र हैं बूढ़ी काकी के, याद रखिएगा कहानी जो है बूढ़ी काकी। नेक्स्ट है रूपा का स्वभाव कैसा है, तो रूपा का स्वभाव कर्कश, ठीक है, निर्दय एवं कठोर लगती है। तो ये जो पात्र है, ठीक है, बूढ़ी काकी, ठीक है, उसी में का ये क्वेश्चन बन रहा है, यह ध्यान दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि आकाशदीप कहानी किस प्रकार आधारित है। आकाशदीप जो कहानी है, ठीक है, प्रेम और घृणा के द्वंद्व पर आधारित है, प्रेम और घृणा के द्वंद्व पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि आकाशदीप कहानी की नायिका का क्या नाम है। तो आकाशदीप की जो नायिका है तो उसका जो नाम है, ठीक है, नायिका है, उसका नाम है चंपा, याद रखिएगा, चंपा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा कि आकाशदीप कहानी का मूल उद्देश्य क्या था। तो आकाशदीप जो कहानी, उसका जो मूल उद्देश्य यह था कि आकाशदीप कहानी, ठीक है, आकाशदीप कहानी की नायिका चंपा क्षमा, दया, प्रेम और उत्सर्ग की आदर्शमय प्रतिमा है। उसके माध्यम से भारतीय नारी के उज्जवल चरित्र चित्रण का, ठीक है, उज्जवल चरित्र चित्रण करना प्रसाद जी के मूल उद्देश्य था। यानी कि उसके जो भारतीय नारी की उज्ज्वलता, यानी कि इन्होंने इस प्रकार से यह कहानी लिखी कि जो भारतीय नारी है, ठीक है, उसका उज्जवल चरित्र और चित्रण, ठीक है, इनका मूल उद्देश्य था कि जो आगे आने वाली जनरेशन हो या फिर जो भारतीय नारी हो उनका चित्रण, ठीक है, उज्जवल हो। और लिखा है कि आगे की रचनाओं का विवरण कीजिए। तो अज्ञेय की जो प्रमुख रचनाएं आप लोगों को देखने को मिल जाएंगी। देखिए यहाँ पर लिखा है कि अज्ञेय की जो प्रमुख रचनाएं हैं, ठीक है, उनका विवरण है। पहला है उपन्यास, ठीक है, उपन्यास में से एक है से शेखर एक जीवनी, दूसरा है नदी के द्वीप और तीसरा है अपने अपने अजनबी। और कहानी संग्रह में है, यानी कि इनकी जो रचनाएं हैं उसमें उपन्यास में तीन है और कहानी संग्रह में जो है वो है नंबर एक है क्रांतिकारी, नंबर दो है कठोरी, ठीक है, कठोरी की बात, और तीसरा है जयदोल। और यात्रा विवरण में इन्होंने लिखा है, लिखा है नंबर एक है अरे यायावर रहेगा याद, और ठीक है, अरे यायावर रहेगा याद और एक बूंद सहसा उछली, ये है इनके यात्रा विवरण, ठीक है। और नेक्स्ट है निबंध संग्रह इनका है, वो है त्रिशंकु और आत्मनेपद, याद रखिएगा इनका त्रिशंकु, ठीक है, और आत्मनेपद जो इनके निबंध संग्रह हैं, ठीक है।
और नेक्स्ट क्वेश्चन जो आप लोग को देखने को मिल रहा है कि अज्ञेय की शैली पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए। ये क्वेश्चन का जो आंसर आपको आने वाले नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा। अज्ञेय के बारे में हम आपको बताएंगे इनकी शैलियों का संक्षिप्त प्रकाश, संक्षिप्त प्रकाश क्या है, संक्षिप्त प्रकाश कैसे डालना है, यानी कि उसका आंसर कैसे हो जाएगा शैली पर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। तो आज के इस वीडियो में मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इंक्लूड किए जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकते हैं। तो ये क्वेश्चन आप लोग एक दो बार वीडियो जरूर देख लीजिएगा, जिससे आप लोगों को पूरी तरह समझ में आ गया। जिन लोगों छात्रों, कुछ छात्र ऐसे होंगे जिनको नहीं समझ में आएगा तो एक दो बार वीडियो देख लेंगे तो गारंटी के साथ पूरे क्वेश्चन और आंसर आपको समझ में आ जाएंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram के चैनल का लिंक है, ज्वाइन हो जाइए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।